आज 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 हम आपको गाइट करेंगे कि हमारी जो डबल डोर रेजरेटर है हम उसकी जो टेमरेटर सेटिंग है वो कैसे कर सकते हैं और हम इसके कूलिंग को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं सबसे पहले आज आज आपको गाइट करेंगे कि इसका जो डिजिटल पैनल है उसके अंदर कौन को इसी सेटिंग्स है सबसे पहले इसके अंदर एक लोग का बड़न अदर आ रहा होगा जिसके उबर एक छोटा सा लोग भी बनाऊगा विए इसको हमने 3-5 सेकंड के लिए प्रेस करना है तो जो हमारा लोग है वो अनलोग हो जेगा हमारा डिजिटल पैनल सबसे पहले ऑप्शन वीवर्स है अगर आप चाहते हैं कि आपकी रेफ्रीजरेटर ज्यादा कूलिंग करें तो हम इसको सूपर फ्रीजरेटर मेक्सिमिम कूलिंग आप 2nd नमर पे विवर्स होली डे की ओप्शन मुझूद है अगर आप कहीं अबरोड या किसी और जगा पे जा रहे हैं कुछ दिनों के लिए तो आप इसको होली डे की फंक्शन के ओपर लगा सकते हैं जिसमें आप अपना जितना भी मटेरिल है उसको फ्रीजर पॉशन के सर्फ कहते हैं आपकी बाहर की फीरीट इंग की तो आप की टेम प्रेटर के साब से राफिजडियटर जो है वह आपिनील अपनी आपनी टेमपरेशर को सेंट कर लेगी इसके बाद विवर्स आप ने देख लें किसके पैनल पे इसका पर अप्शन मुझूद है अगर आप चाहते हैं और इसको super cool पर यूज़ करना चाहते हैं तो आप इस जो फ्रिज के बटन को तीन सेग्रें प्रेस करके रखेंगे तो अभी एक छोटा सा symbol pop-up हो जएगा यह देखें व्यूर्स चोटा सा symbol pop-up हो गया cooling का इस में जो आपका पैनल है वो super cool के ऊपर चला गया है और आपके फ्रिज भी super cooling करेगी इसके बास आप अगर इसको manual set करना चाहते हैं तो आपने freezer की जो है उस बटन को select करना है आप maximum cooling के लिए इसको माइनस 24 के पर select करना है जिसके मज़से आपका freezer है वो आपको maximum cooling प्रवाइट करेगा तो विएर्ज यह जो आपके display की test setting है इसके अंदर आज आपको guide कि है कि हम अपनी cooling को कैसे ज्यादा कर सकते हैं शुक्री है